नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बीए फ़र्स्ट ईयर के first semester में आपका जो सब्जेक्ट है history यानी कि इतिहास, उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ उन क्वेश्चन का आंसर ही बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन आंसर के बारे में अच्छे से पता चल सके। फिलहाल आज की इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, महमूद ने सोमनाथ पर कब आक्रमण किया। पहला प्रश्न कह रहा है जो महमूद है, यहाँ पे आपको बताना है कि महमूद ने सोमनाथ पर कब आक्रमण किया। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि महमूद ने सोमनाथ पर 1025 ईस्वी से लेकर 1026 ईस्वी में आक्रमण किया था। यानी कि जो महमूद है इसने कब आक्रमण किया था, तो महमूद ने 1025 ईस्वी से लेकर 1026 ईस्वी के बीच में सोमनाथ पर आक्रमण किया था। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, विग्रह राज ने किन नगरों का निर्माण कराया था। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो विग्रहराज है, यहाँ पे आपको बताना है कि विग्रहराज ने किन नगरों का निर्माण कराया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि विग्रहराज ने बिसल सागर तथा बिसलपुर का निर्माण कराया था। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि विग्रहराज ने किन नगरों का निर्माण कराया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि विग्रहराज ने बिसल सागर तथा बिसलपुर का निर्माण कराया था। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में कई बार आ चुका है, इसलिए आपको क्या करना है कि सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखना है और सभी क्वेश्चन का आंसर आपको याद करना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, चाहमान वंश का संस्थापक कौन था। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो चाहमान वंश है, यहाँ पे आपको बताना है कि चाहमान वंश का संस्थापक कौन था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि चाहमान वंश का संस्थापक वासुदेव था। चाहमान वंश का संस्थापक कौन था, तो चाहमान वंश का संस्थापक वासुदेव था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको याद कर लेना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, परमार वंश का पहला राजा कौन था। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो परमार वंश है, यहाँ पे आपको बताना है कि परमार वंश का पहला राजा कौन था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि परमार वंश का पहला राजा उपेंद्र था। यानी कि जो परमार वंश है इसका पहला शासक कौन था, यानी कि पहला राजा कौन था, तो परमार वंश का पहला राजा उपेंद्र था, इसको आपको याद रखना है। उसके बाद आगे कह रहा है कि उपेंद्र ने यानी कि उसने 790 ईस्वी से लेकर 817 ईस्वी तक शासन किया। यानी कि जो परमार वंश का पहला राजा उपेंद्र था इसने कब से कब तक शासन किया, तो उपेंद्र ने 790 ईस्वी से लेकर 817 ईस्वी तक शासन किया। अब आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, भीमदेव प्रथम के बारे में आप क्या जानते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो भीमदेव प्रथम है उसके बारे में आप क्या जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि भीमदेव दुर्लभ राज का भतीजा था। यानी कि जो भीमदेव है, भीमदेव कौन था, तो भीमदेव दुर्लभ राज का भतीजा था। दुर्लभ राज के बाद वह चालुक्य वंश का राजा बना। उसी के शासनकाल में गजनी के शासक महमूद ने गुजरात पर चढ़ाई की तथा सोमनाथ के प्रसिद्ध मंदिर को लूटा। यानी कि जो भीमदेव है, भीमदेव कौन था, यानी कि भीमदेव प्रथम कौन था, तो कह रहा है कि जो भीमदेव प्रथम है, भीमदेव दुर्लभ राज का भतीजा था।
दुर्लभ राज के बाद वो चालुक्य वंश का राजा बना और उसी के शासनकाल में क्या हुआ, उसी के शासनकाल में यानी कि भीमदेव के शासनकाल में क्या हुआ, तो भीमदेव के शासनकाल में जो गजनी का शासक महमूद है इसने क्या किया था, गजनी के शासक महमूद ने गुजरात पे आक्रमण कर दिया, यानी कि गुजरात पे चढ़ाई कर दिया और वहाँ का जो प्रसिद्ध मंदिर यानी कि सोमनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है उसको क्या किया, उसको उसने लूटा। अब आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, चालुक्य वंश का पहला शासक कौन था। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो चालुक्य वंश है, यहाँ पे आपको बताना है कि चालुक्य वंश का पहला शासक कौन था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि चालुक्य वंश का पहला शासक मूलराज प्रथम था। मूलराज ने नौ सौ बयालीस ईस्वी से लेकर आठ सौ तैंतीस ईस्वी तक राज्य किया। यानी कि जो चालुक्य वंश है उसका पहला शासक कौन था, तो कह रहा है कि जो चालुक्य वंश है उसका पहला शासक मूलराज प्रथम था। मूलराज ने नौ सौ बयालीस ईस्वी से लेकर आठ सौ तैंतीस ईस्वी तक राज्य किया। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रथम शासक कौन था। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो गुर्जर प्रतिहार है, यहाँ पे आपको बताना है कि गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रथम शासक कौन था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि नागभट प्रथम गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रथम शासक था। यानी कि जो नागभट प्रथम है, जो नागभट प्रथम है कौन है, तो नागभट प्रथम जो है गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रथम शासक था। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, गुर्जर प्रतिहार किस जाति के थे। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो गुर्जर प्रतिहार है, यहाँ पे आपको बताना है कि गुर्जर प्रतिहार किस जाति के थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि गुर्जर प्रतिहार क्षत्रिय थे। गुर्जर प्रतिहार किस जाति के थे, तो गुर्जर प्रतिहार क्षत्रिय थे। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, राजशेखर किसका दरबारी कवि था। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो राजशेखर है, यहाँ पे आपको बताना है कि राजशेखर किसका दरबारी कवि था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि राजशेखर महेंद्र पाल का दरबारी कवि था। जो राजशेखर है, राजशेखर किसका दरबारी कवि था, तो राजशेखर जो है महेंद्र पाल का दरबारी कवि था। इसको भी आपको अच्छे से याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हर्षवर्धन की रचनाओं के नाम लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो हर्षवर्धन है, हर्षवर्धन ने कौन कौन सी रचनाएं की है उसके नाम बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि प्रियदर्शिका, नागानंद, रत्नावली हर्षवर्धन की प्रमुख रचना है। यानी कि जो क्वेश्चन है दसवां क्वेश्चन आपका कह रहा है कि हर्षवर्धन की रचनाओं के नाम लिखिए। तो हर्षवर्धन ने बहुत सी रचनाएं की है, जिसमें पहला है प्रियदर्शिका, दूसरा है नागानंद और तीसरा है रत्नावली। ये जो है हर्षवर्धन की प्रमुख रचना है। अब आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ आपका, गुप्त साम्राज्य के पतन के क्या कारण थे। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो गुप्त साम्राज्य है उसके पतन के क्या कारण थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा तो साम्राज्य के पतन के प्रमुख कारण निम्न थे। पहला उत्तराधिकारियों का अभाव, दूसरा हूण आक्रमण, तीसरा सामंती विद्रोह, चौथा अग्रहार प्रथा, पांचवा विवाह संधि का परित्याग और छठा है विदेशी व्यापार का पतन। यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि जो गुप्त साम्राज्य है उसका पतन कैसे हुआ, पतन के क्या क्या कारण थे। तो यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा कि जो गुप्त साम्राज्य है उसके पतन के निम्न कारण थे, जिसमें पहला है उत्तराधिकारियों का अभाव, दूसरा है हूण आक्रमण, तीसरा है सामंती विद्रोह, चौथा है अग्रहार प्रथा और पांचवा है विवाह संधि का परित्याग और छठा है विदेशी व्यापार का पतन। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चंद्रगुप्त द्वितीय के वैवाहिक संबंधों के विषय में आप क्या जानते हैं? बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो चंद्रगुप्त द्वितीय है, कह रहा है कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय है उसके वैवाहिक संबंधों के विषय में आप क्या जानते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि गुप्त वंश के सम्राटों ने प्रारंभ से ही वैवाहिक संबंधों का प्रयोग राजनीतिक उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु किया था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने दो वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे, यानी कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय उसने दो विवाह किया था। पहला नागवंश से वैवाहिक संबंध और दूसरा है वाकाटकों से वैवाहिक संबंध। यानी कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय इसने दो विवाह किया था, पहला जो है नागवंश से वैवाहिक संबंध स्थापित किया था और दूसरा जो वाकाटकों से विवाह संबंध स्थापित किया था। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल बताइए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो चंद्रगुप्त प्रथम है, यहाँ पे आपको चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल बताना है, यानी कि उसने कब तक, कब से कब तक शासन किया। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि चंद्रगुप्त प्रथम के शासन का आरंभ तीन सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था। इतिहासकारों के अनुसार इसकी अंतिम तिथि तीन सौ पचास ईस्वी स्वीकार किया गया है। अतः चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल तीन सौ उन्नीस ईस्वी से लेकर के तीन सौ पचास ईस्वी है। यानी कि जो चंद्रगुप्त प्रथम है उसका शासनकाल कब से कब तक रहा? तो चंद्रगुप्त प्रथम के शासन का आरंभ तीन सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था। इतिहासकारों के अनुसार इसकी अंतिम तिथि तीन सौ पचास ईस्वी स्वीकार किया गया है। अतः चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल तीन सौ उन्नीस ईस्वी से लेकर तीन सौ पचास ईस्वी है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, मौर्य साम्राज्य के पतन के प्रमुख कारण लिखिए। चौदह क्वेश्चन कह रहा है जो मौर्य साम्राज्य है उसका पतन कैसे हुआ, पतन के कौन कौन से कारण है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि मौर्य साम्राज्य के पतन के प्रमुख कारण निम्न थे। पहला, अशोक की अहिंसावादी नीति, दूसरा ब्राह्मणों का विरोध, उसके बाद तीसरा है निर्बल केंद्रीय शासन, चौथा है विदेशी आक्रमण और पांचवा है रिक्त राजकोष। यानी कि जो मौर्य साम्राज्य है उसका पतन कैसे हुआ, पतन के कौन कौन से कारण है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि मौर्य साम्राज्य के पतन के मुख्य कारण निम्न थे, जिसमें पहला है अशोक की अहिंसावादी नीति, दूसरा है ब्राह्मणों का विरोध, तीसरा है निर्बल केंद्रीय शासन, चौथा है विदेशी आक्रमण और पांचवा है रिक्त राजकोष। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका पंद्रह क्वेश्चन दिया हुआ है, मौर्य वंश के इतिहास के स्रोत बताइए। पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है जो मौर्य वंश है उसके इतिहास के स्रोत कौन कौन से हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि मौर्य वंश के इतिहास जानने के लिए निम्नलिखित स्रोत महत्वपूर्ण है, जिसमें पहला है मेगस्थनीज के वृत्तांत, दूसरा है अशोक के अभिलेख, उसके बाद तीसरा है कौटिल्य का अर्थशास्त्र, चौथा है मुद्रा राक्षस, पांचवा है धार्मिक ग्रंथ और छठा अन्य स्रोत जैसे कि महावंश और दीपवंश। ये जो है ये सब क्या है, तो ये सब जो है मौर्य वंश के इतिहास जानने के स्रोत हैं। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका सोलह क्वेश्चन दिया हुआ है, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो पुरास्थलों की खोज किन इतिहासकारों ने की थी। सोलह क्वेश्चन कह रहा है जो हड़प्पा सभ्यता है और जो मोहनजोदड़ो है इन पुरास्थलों की खोज किन इतिहासकारों ने की थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हड़प्पा की तथा राखाल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज की थी। यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता है इसकी खोज किसने की थी, तो हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है कि दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में की थी और जो आपका मोहनजोदड़ो है, इसकी खोज किसने किया था? तो मोहनजोदड़ो की खोज जो है रखाल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया था। अब आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका सत्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पराग इतिहास काल से क्या तात्पर्य है? सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो पराग इतिहास काल है उससे क्या तात्पर्य है? तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा, पराग इतिहास से तात्पर्य सभ्यता के प्रारंभिक युग से है, जब पृथ्वी पर जीव तत्वों का अस्तित्व की स्थापना हुई। प्राग इतिहास वस्तुतः उसी काल के इतिहास को माना जा सकता है जब लिखित साक्ष्य दुर्लभ हो। यानी कि प्राग इतिहास का क्या मतलब है, प्राग इतिहास काल किसे कहते हैं? जिस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि प्राग इतिहास से तात्पर्य सभ्यता के प्रारंभिक युग से है जब पृथ्वी पर जीव तत्वों का अस्तित्व की स्थापना हुई। प्राग इतिहास वस्तुतः उसी काल के इतिहास को माना जा सकता है जब लिखित साक्ष्य दुर्लभ हो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका अठारह क्वेश्चन दिया हुआ है, वैदिक शब्द किस शब्द से बना है? अठारह क्वेश्चन कह रहा है जो वैदिक शब्द है, यहाँ पे आपको बताना है कि वैदिक शब्द किस शब्द से बना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा कि वैदिक शब्द वेद से बना है, वेद का अर्थ है ज्ञान। यानी कि जो वैदिक शब्द है, वैदिक शब्द किस शब्द से बना है? तो वैदिक शब्द जो है वेद से बना है और वेद का अर्थ क्या है? तो वेद का अर्थ है ज्ञान। तो टोटल आपके अठारह क्वेश्चन हो गए, अठारह क्वेश्चन का आंसर हो गए, जो कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया। अगले वीडियो में आपको लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में बताऊंगा, यानी कि आपका जो सब्जेक्ट history है उसके अंदर जो आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है उसके बारे में बताऊंगा और लघु उत्तरीय प्रश्नों का आंसर बताऊंगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देते हैं। मैंने आपको जितना भी क्वेश्चन बताया सभी क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए आपको क्या करना है कि सभी क्वेश्चन को नोट करना है और सभी क्वेश्चन का आंसर आपको अच्छे से याद करना है। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।